तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप Office 365 को फ्री में यूज कर सकते हैं इसके लिए आपको कोई license का जोरी नहीं पड़ेगा और कोई pay भी नहीं करना पड़ेगा तो इसके लिए आपके पास एक Gmail ID होना चाहिए जिसके तुरू आप access कर पाएंगे Office 365 को और उसमें जो Excel है Office 365 को उसको यूज कर पाएंगे तो कैसे करेंगे, उसके लिए मैं आपको ये process दिखा रहा हूं तो process दिखाने से पहले आपसे request है कि अगर आप first time इस चैनल पे हैं तो इस चैनल को subscribe करें और bell icon को भी प्रेस कर दे कि इसी type का video आपको update मिलता रहे है तो चलिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप अपना ये Chrome का browser या फिर आपके पास जो भी browser है उसको open करके, उसके address bar में type करेंगे, office 365 office 365 पे click करेंगे, तो यहाँ पे पहला आपको option ये link मिल रहा है, office 365 login उसके उपर में click करेंगे तो यहाँ Microsoft का page open हुआ है, जहाँ पे आपको ये heading में दिख़रा है, office 365 और यहाँ पे आपको एक option मिलेगा, sign in का इसके उपर में click करेंगे अब यहाँ पे आप option आता है, sign in और create one अगर आपके पास कोई भी, अगर office का आपके पास अगर कोई Microsoft office का account नहीं created है, तो आपको ये create करना पड़ेगा तो मेरे पास already created है, फिर भी मैं आपको एक process दिखा दे रहा हूँ, इसमें create one पे click करना है और यहाँ पे आपको जो भी Gmail ID है, उसको यहाँ पे देना है, Gmail ID डालिएगा उसके बाद एक verification code आपकी उस particular Gmail ID में वहाँ पे भेजेगा फिर वो code इसमें डालेंगे, फिर वो आपसे password आपके इच्छा नुसार आपको password यहाँ पे देना है यहाँ से मैं अपना email ID के थ्रो लॉग इन कर रहा हूँ, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे email ID पूट कर लेता हूँ अपना Gmail ID पूट करने के बाद मैं next पे create करूँगा तो यहाँ पे मेरे से Microsoft का password पुछ रहा है, जो create account करते एक time में मैंने दिया था यहाँ पे तो password आपको यहाँ पे डालना है उसके बाद डालने के बाद यहाँ पे sign in button पे create करेंगे sign in button पे click करेंगे यहाँ पे जो option आ रहा है यह है yes और no इसमें से आप कोई भी select कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ no तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास Microsoft Office 365 को मैं login कर चुका हूँ और इस पेस के माध्यम से आप यहाँ पे जितना भी आपको left side में अप दिख़ड़ा है जैसे कि word है excel है powerpoint है outlook है one drive है और teams है इन सारे को भी आप access कर पाएंगे जो कि Microsoft 365 में available है और यहाँ पे आपको एक साथ में और चीज मिलता है एक आपको cloud में free space में लेगा 5GB का उसको भी आप यूज कर सकते हैं तो मैं यहाँ से आपको excel का एक app open करके मैं उसमें कुछ दिखाना हो formula काम कर रहा है या नहीं कर रहा है यहाँ से मैं जाकर blank workbook को लिया अब देख सकते हैं कि यहाँ पर एक्सल ओपन हो चुका है blank excel अब इसमें हम ट्राइ कर रहा है कि जो office 365 का जो formula है वह इसमें काम कर रहा है नहीं जैसे कि होता है एक्स लूक अप जो office 365 में है तो मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ एक्स लूक अप तो आप देखेंगे यह formula यहाँ पर मेरा काम कर रहा है जो मैं दूसरे formula के बाद करूं तो उसके लिए मैं यहाँ पर दूसरा कोई formula टाइप कर रहा हूँ जैसे होता है example के लिए take formula लूँ take भी काम कर रहा है तो आप देख सकते कि यहाँ पर आपके पास office 365 नहीं होने के बाद भी आप ऐसे excel में यहाँ पर काम कर सकते हैं तो अगर आपको practice करना है या कुछ भी सिखना है तो आप यहाँ से use कर सकते हैं office 365 excel का अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like करें और हमारे चैनल को भी subscribe करें तो आज के वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी ने topic के साथ तब तक के लिए थन्यवाद